हेलो एवरीवन, मैं MithunSingh स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। सैनिक स्कूल से एक नई रिक्रूटमेंट आई है, ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको आना है और यहाँ पे सारी बातें आपको खुद ब खुद पता चल जाएगी। दो तीन चीज़ें मैं पहले क्लियर कर देना चाहता हूँ ताकि आप सारी चीज़ों को समझ पाएँ। पहली बात, आप किसी भी स्टेट से हो कोई फर्क नहीं पड़ता है, आप इसे अप्लाई कर पाओगे। आप बिहार से हो, न्यू दिल्ली से हो, गोवा से हो या महाराष्ट्र से, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, आप इसे अप्लाई कर पाओगे। तो ये अच्छी बात है। पहली बात तो मैंने क्लियर कर दी। दूसरी बात, यहाँ पे जो है परमानेंट टीचरों की भी रिक्रूटमेंट आपको देखने को मिलेगी। तो फटाफट चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, पहली बार अगर आप आए हैं तो, और बेल आइकन जरूर दबा दें। अब लाइक शेयर सब्सक्राइब की भीख मांगना मेरा खत्म हो चुका है, तो आगे बढ़ेंगे। अब अब देखिए यहाँ पे आना है आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे, और ऑफिशियल वेबसाइट सबसे पहले आप लोग देख लेंगे, पेन पेपर पे नोट कर लेंगे, खुद से आप इसे विजिट कर सकते हो। ये रही ऑफिशियल वेबसाइट, यहाँ पे मैं आपको फिर से एक बार दिखा दूँ, ये है ऑफिशियल वेबसाइट, यहाँ पे आपको आना है। अब आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे जैसे ही आप ऑफिशियल वेबसाइट पे आओगे ना, तो होम पेज पे आपको ये जो है ऑप्शन दिखेगा, ये मेन्यू आपको दिखेगा। इस मेन्यू पे आपको क्लिक करना है एंड आपको थोड़ा सा पेशेंस रखना है, वेबसाइट ओपन हो जाएगी, थोड़ा सा आपको पेशेंस रखना है। देखिए यहाँ पे click here to online application, आप यहाँ पे क्लिक here करके जो है अप्लाई कर सकते हो। और नीचे जो है, नीचे आपको जो है पूरी डिटेल्स इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी कि किस किस पोस्ट के लिए रिक्रूटमेंट आई है और क्या-क्या चीज़ें यहाँ है, सारी बातें आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। तो चलिए पहले नोटिफिकेशन को अप्लाई करने से पहले मैं आपके सामने रख दूं कि ये क्या-क्या बातें और किस किस सब्जेक्ट की रिक्रूटमेंट आई हुई है। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पे दिखेगा आपको टीजीटी इंग्लिश के लिए और रेगुलर वैकेंसी है। ये रेगुलर वैकेंसी में ये अच्छी बात है कि यहाँ पे रेगुलर वैकेंसी है और सैलरी आपको बहुत ही हैंडसम दी जाएगी, लगभग पचास साठ हज़ार के करीब, चौवालीस हज़ार नौ सौ रुपये। साथ में आपका टीए और मेडिकल अलाउंसेस भी अटैच है। मिनिमम एज इक्कीस साल आपकी होनी चाहिए, मैक्सिमम पैंतीस साल। अगर आप इस एज बैरियर में आते हो तो आप अप्लाई कर सकते हो। आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे टीजीटी इंग्लिश के लिए क्या-क्या क्वालिफिकेशन होना चाहिए। तो अगर आपने बैचलर्स यानी कि बीएड के साथ साथ ग्रेजुएशन भी कर रखा है फिफ्टी परसेंट के साथ तो अप्लाई कर पाओगे आप। अगर आपने सी टेट का पेपर टू पास किया है तो भी आप अप्लाई कर पाओगे। लेकिन आई रिपीट, सी टेट के अलावा अगर आपने कोई और भी टेट पास किया है तो आपका काम चल जाएगा, याद रखिएगा। आगे देखिए, टीजीटी सोशल साइंस की रिक्रूटमेंट है। एक सीट जो है जनरल वाले के लिए है, एक सीट एसटी वाले के लिए है। सेम प्रोसेस, यहाँ पे आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए, साथ में बीएड और सी टेट का पेपर टू आपका क्लियर होना चाहिए। सैलरी आपको सेम मिलेगी और एज का जो क्राइटेरिया है वो भी सेम है। आगे बढ़ते हैं, टीजीटी मैथमेटिक्स के लिए एक ही रिक्रूटमेंट है, वो है जनरल वाले के लिए। यहाँ पे अगर आपने बैचलर्स कर रखी है मैथ्स से और बीएड भी कर रखा है और सी टेट का पेपर टू या कोई भी UP TET, Bihar TET, West Bengal TET, Kerala TET pass कर रखा है, काम कर हो जाएगा आपका। आगे देखिए अगली जो रिक्रूटमेंट आएगी वो मैं आपको दिखा दूँ टीजीटी जनरल साइंस के लिए। और जनरल साइंस के लिए देखिए मैं एक बार फिर से आपको दिखा दूँ, अगर आपने जनरल साइंस में 50% के साथ पास किया है, बीएड किया है और सीटेट का पेपर टू किया है, आप यहाँ पे एलिजिबल हो जाते हो। और ओबीसी के लिए ये जो सीट है वो रिजर्व रखी गई है, जनरल एससी एसटी से अप्लाई नहीं कर सकते हैं। ऑफिस सुपरिटेंडेंट के लिए रिक्रूटमेंट है, जनरल एम्प्लॉय के लिए रिक्रूटमेंट है, तो आप यहाँ पे टीजीटी कंप्यूटर साइंस की भी रिक्रूटमेंट है, काउंसलर की भी रिक्रूटमेंट है एंड म्यूजिक टीचर की भी रिक्रूटमेंट यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी। तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। अगर आपने यहाँ पे आपको मैं दिखा दूँ, वेट ए मिनट, यहाँ से आप देख सकते हो, यहाँ पे जो बीए और बीएससी अगर आपने साइकोलॉजी से की है और एज 18 से 50 अगर आपकी है तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। तो ये एक अच्छी बात है। तो आप चाहो तो स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो, जैसे मैं भी आपको लेकर दिखाता हूँ। देखिए मैंने स्क्रीनशॉट ले लिया, आप भी स्क्रीनशॉट ले सकते हो। म्यूजिक टीचर की भी रिक्रूटमेंट है और ये कॉन्ट्रेक्चुअल है। आर्ट मास्टर की भी है, जनरल एम्प्लॉयज़ की भी है, वार्ड बॉय की भी रिक्रूटमेंट है और सैलरी वगैरह आपको दी, दी यहाँ पे जो है देखी जा सकती है। और दो बच्चे का फ्री एकोमोडेशन और यहाँ पे जो रहने खाने का खर्च है वो आपको फ्री में मिलेगा। याद रखिएगा जो एग्ज़ाम होगा वो रिटन एग्ज़ाम होगा, इसके बाद आपको डेमो कराया जाएगा, डेमोस्ट्रेशन इंटरव्यू होगा, उसके बाद जो है आपका जो है परसेंटेज बनेगा। तो ये अच्छी बात है कि यहाँ पे इन प्रोसेस को पूरा कराया जाएगा। और यहाँ से देखिए how to apply, आपको ये वेबसाइट पे आना है। यहाँ से मैंने जो वेबसाइट बताई है यहाँ पे आपको आकर ऑनलाइन कर देना है। पाँच सौ रुपये इसका एप्लीकेशन फ़ी है। ओबीसी और जनरल वाले के लिए पाँच सौ, एस सी एस टी के लिए ढाई सौ रुपये में ये हो जाएगा। और एप्लीकेशन फ़ी नॉन रिफंडेबल है। और याद रखिएगा ये जो है फॉर कॉन्ट्रेक्चुअल पोस्ट ओनली डेढ़ सौ रुपये है पोस्ट जो फी है वो, और जो परमानेंट वैकेंसी है उसके लिए पाँच सौ रुपये फ़ी रखी गई है। लास्ट डेट इसकी है सत्रह जनवरी। अगर आप अप्लाई करना चाहते हो तो अप्लाई कर सकते हो। पोस्ट से आपको कुछ नहीं करना है, यानी आपको अप्लाई ऑनलाइन ही करना होगा। तो यहाँ पे आपको देखिए और अप्लाई करने के लिए ना ये वाले सेक्शन पे क्लिक करना है और यहाँ से आप जो है मैं आपको एक बार क्लिक करके दिखा देता हूँ। अगर आपने यहाँ तक वीडियो को देखा है तो आगे आप देख सकते हैं। इन चीज़ों को आप अच्छे से पढ़ लें। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे वेट ए मिनट, आप इसे आगे बढ़े, यानी कि प्रोसेस में आपको यहाँ पे क्या करना है, मैंने पढ़ लिया है सारी चीज़ों को, आप आगे बढ़ सकते हो। अब आपको यहाँ पे अपना नाम वगैरह जो है जो भी बातें हैं यहाँ पे फिल कर देनी है और जो एप्लीकेशन फ़ी वगैरह है सब यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी। ऑफिशियल वेबसाइट में एक बार फिर से दिखा देता हूँ, ये रही ऑफिशियल वेबसाइट जहाँ पर आपको आकर जो है ऑनलाइन करना है। और ये रिक्रूटमेंट आई है सैनिक स्कूल चंद्रापुर से। और चंद्रापुर कहाँ है मैं आपको वेट ए मिनट दिखा दूँ, एक मिनट में। एक्चुअली आपको मुझे पीछे जाना होगा, आप देख लेना गूगल पे सर्च करके चंद्रापुर कहाँ पे है। चलिए फिलहाल के लिए इतना ही। You guys are amazing, keep reading, keep learning, keep.